हेलो फ्रेंड्स देखिए अगर आप इंडिकेटर बेस ट्रेट करते हो तो आपको कितना लोस होता है मिस आपको एवरी टाइम कन्फूजन रहेगी कि आप कहां पर बाइक करें कब एकजिट करें फोर जंपल यहां पर आप देखोगे कि यह आरे से इंडिकेटर यहां पर बोले जाता है कि 70 के उपर ओवर बाउट 30 के नीचे ओवर सोल तो ओवर बाउट जो देखिए 70 के उपर जैसे फोर जंपल आज की ट्रेडिंग में देखिए 10 मिन का चार्ट है निफ्टी का और यह द देखे 10 25 के बाद भी यह प्राइज और मोस्ट 100.2 पर चला गया आ रहा है सही तो आपको दिखा रहा है कि नीचे नीचे क्या रहा है सही कि कोडिंग तो आप देख रहे हो कि सेल कर दो बट प्राइज उपर जा रहा है तो आप देखो कि यह देखिए कि अगर आप इंडिक की दिए जैसे यह 9 डेज यह 8 डेज और 21 डेज की एम है तो कोई भी आप ले सकते हैं उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप 20 ले रहे हो या फिर यह उपर वाली आप जो ब्लू कलर किया यह 8 ले रहे हो 9 ले रहे हो 10 ले रहे हो इतना कुछ खास उस पे इंपेक्ट न कफी ले को ακो फिर कर दिया फिर मार्केंट ऊसके आज उर्पर चला गया यहांपर का गया में यह काम करता है जब मर्केट ट्रेंडिंग हो बिल्कुल बल्कुले करने नहीं तबbah आपको काम कर रहेगा और बीकाफिस क्टॉ Даже समें सब्सक्राइफ कि इह екosa काफ़ी लेट होगी तो फ्रेंड अगर आपने इंडिकेटर बेसी ट्रेट करना है आप उसे आके बढ़ना है नहीं चाते है तो इंडिकेटर बेस मैंने एक स्टेश जी पर एक सेट अप यूटूब पर अपलोड किया हुआ है बैंग निटी पर बताया हुआ है तो उस वीड होता है काफी टूल के हलब भी ले सकते हो कि जैसे हैब इस दृट की है तर यहां पर दाउन ट्रेंड स्क्राट हुआ और यहां से अगर मैं यह ट्रैल लगा यह न है है लग-लग time पर लग-लग time frame में अलग-लग वहां पर chart trading करने पड़ती है कि क्या हमें chart पर देखने को मिल रहा है क्योंकि पहले देखिए price बोलता है कि price में क्या action हो रहा है उसके बाद indicator उसको price को follow करते हैं वो भी late follow करते हैं और जब आप pure price action trading करोगे तब आपको दिखाई देगा कि FIDIs क्या कर रहे हैं जब इसको आप deeply analysis करोगे तो इसलिए आप सब के लिए हमने एक free master class range कर रहे हैं जिसमें यह one और one and half hour का session होगा इस संडे 4 पिम इसमें हम आपको बताएंगे कि price action trading like a professional trading कैसे होती है और इसमें कोई indicator use नहीं करेंगे और साथ में आपको बताएंगे कि filled और unfilled order क्या होते हैं कैसे unfilled order को identify करके आप एक professional trading कर सकते हो लाइके FIs और DIs को आप उसको track कर सकते हो कि कहां पर वो buy sell कर रहे हैं तो friends यह pure live session रहेगा को recording नहीं तो जो live session intent करेगा उसी को benefit मिलेगा और link आपको telegram channel जो मारा free telegram channel है trader विशाल चर्मा वहाँ पर आपको link मिल जाएगा संड़े को कि लाश्ट time भी हमने एक free webinar किया था उसमें हमने को काफी अच्छा gift दिया था कि हमारे साथ WhatsApp पर paid member as a free join करने के लिए तो वो उन्होंने join किया और वो free में मज़ा उठा रहे हैं और profit revenue profit कर रहे हैं तो इस बार भी हम try करेंगे कि और भी से अच्छा best gift आप के लिए दे जो online session 10 करेंगे क्योंकि मेरा purpose है कि आप सीखे कोज काफी टेडर मार्केट में आते हैं वो बस यही सोचते हैं कि बस थोड़ा सा पैसा अगर बन जाता है एक दो बार तो सोचते हैं बस ट्रेडर बनगे अब तो पैसे ऐसे बनता रहेगा बट फिर जब उनका time आपको देना पड़ता है learning के लिए education के लिए बस टोक मार्केट में ट्रेडर बस देखता है कि बस इसमें क्या सिखना है इसमें क्या सिखना है तो अगर अपने professional profitable trader बनना है तो आप learning पर focus किजिए और यह तो विल्कुल free master class है free आपको learning मिलेगी और telegram का link अगर आपने नहीं जोइन किया हुआ है telegram हमारा उसका link आपको description को box में मिल जाएगा link पर क्लिक करकर telegram में बने रहें telegram पर आज हमने call भी शेयर किये अब वहाँ पर भी हम continue call शेयर करते रहते हैं चार्ट भी शेयर करते रहते हैं तो मैं अमीद करता हूं कि जिसने profitable trader बना है तो वो इस free session में जिरूर जोइन करेंगे धन्यावाद